दोस्तों, क्या आप stock market स्कैम से बचे रहना चाहते हैं या अनफॉर्चुनेटली आपके साथ कोई स्कैम हो गया है? अगर इसका जवाब हाँ है तो ये वीडियो आपके लिए है, अंत तक देखिएगा। 22 जनवरी 2017 ये वो दिन था जब हमने यूट्यूब पे stock market को लेकर अपना पहला वीडियो डाला। इनफैक्ट उस दिन हमने तीन वीडियो डाले, ये ब्रोकर के कंपैरिजन के बारे में थे। और फिर 9 जनवरी 2021 को हमने पहला शॉर्ट वीडियो डाला और ये वीडियो अवेयरनेस के बारे में था, कुछ ऐसा।
stock market के फ्रॉड से बचने के पांच तरीके।
और 3600 वीडियोस करने के बाद अ Digital Blogger इंडिया का अकेला चैनल है जो stock market रेगुलेशंस के बारे में लगातार बात करता है, अपना पक्ष रखता है, brokers के बारे में बात करता है, Fake Finfluencers के बारे में बात करता है, stock market scams के बारे में बताता है, stock market की ग्राउंड रियलिटी क्या है, मार्केट के डायनामिक्स क्या है, इन सब के बारे में बात करते हैं। पिछले छः सात साल में जितने भी brokers बंद होने वाले थे, हो सकते थे, चाहे वो आर्केडिया हो
जिसका नाम वो है आर्केडिया शेयर। शिकायतों के मामले में भी ये नंबर 0.19 परसेंटेज इंडस्ट्री स्टैंडर्ड से ऑलमोस्ट दो गुना इनका कंप्लेंट रेट है।
कारवे हो, LFS broking, Concurrent Smart, Anugrah stock broking, इनके बारे में हमने पहले ही बात कर दी थी।
क्या स्कैम कर रहे हो एलएफएस के, आपको एनएसई को इश्यू करना पड़ा वार्निंग। तो दोस्तों ये कॉन्करेंट स्मार्ट एक बहुत बड़ा स्कैम हो चुका है 148 crore रुपए का, और ये जो साढ़े चार करोड़ रुपए ऐंठे जा रहे हैं ये नाम पे कि हमें किसी को देने हैं, वो भी गलत है। कैसे जो अनुग्रह स्टॉक ब्रोकर के तीस हज़ार क्लाइंट्स है, जितना भी पैसा फंसा है, चाहे हज़ार रुपये फंसा है चाहे डेढ़ सौ करोड़ रुपये फंसा है, सब प्रॉब्लम में है।
इंट्राडे मार्जिन रूल के आने के कारण ऑप्शंस की टर्नओवर पे क्या इंपैक्ट हो सकता था, रिटेल ट्रेडर का क्या नुकसान हो सकता था, इसके बारे में उसी समय करीब तीन साल पहले ही अ Digital Blogger चैनल पे हमने आपके साथ शेयर किया था।
जो इंट्राडे ट्रेडिंग में टर्नओवर वॉल्यूम देखा जाता था वो धीरे धीरे ऑप्शंस में जा रहा है। ये बड़े प्लेयर्स के लिए एक्चुअली प्रॉफिटेबल है और छोटे प्लेयर्स के लिए, नॉर्मल रिटेल traders के लिए एग्जैक्टली ऑपोजिट।
पॉन्जी स्कीम जहां पे लोकल लेवल पे गारंटीड रिटर्न्स बता के लोगों से पैसा लगवाया जाता है, इसके बारे में भी अवेयर किया, चाहे वो क्विक स्टार्ट 24 हो या क्रेडिट बुल्स।
और से भी ये वीडियो आपके लिए है, अगर आप ये वीडियो देख पाए तो प्लीज़ इस क्विक स्टार्ट 24 कंपनी को बंद करवाएं और हज़ारों लोगों का नुकसान होने से बचाएं।
और Fake Finfluencer सीरीज तो ज़्यादातर लोगों ने देखी है, जहां पे हम प्राइमरी रिसर्च करके खुद क्लाइंट बन के ऐसे Fake Finfluencers को मार्केट में रिटेल ट्रेडर के सामने खड़ा कर देते हैं ताकि वो खुद असलियत की पहचान कर सके। लेकिन आज की तारीख में stock market scammers की तादाद इतनी बढ़ गई है कि एक के बारे में रिपोर्ट करें तो चार नए निकल के आते हैं। तो इसमें उन दोनों traders का नुकसान है जो नया है, अभी सिस्टम को समझा नहीं है, फेक इन्फ्लुएंसर के चक्कर में आके पैसे का नुकसान करता है, मार्केट से वापस चला जाता है। और साथ में उस एग्जिस्टिंग ट्रेडर का भी जो कि सालों से मार्केट में है लेकिन साइकोलॉजी को कंट्रोल ना कर पाने के कारण लगातार प्रॉफिट नहीं कर पाता और फिर इन्हीं फेक इन्फ्लुएंसर या किसी तरह के स्कैम में अपने आप को फंसा लेता है। मतलब एक समझदार ट्रेडर के लिए भी इन सब के चंगुल से बच पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो गया है। तो हमने सोचा कि इन तरह के स्कैम्स को स्टॉप तो नहीं किया जा सकता, लेकिन इस प्रॉब्लम को, इस कैंसर को सॉल्व करना तो ज़रूरी है। जितने भी stock market frauds या Fake Finfluencer की वीडियोस हम करते हैं उसमें एक फॉर्म होता है, वो फॉर्म लोग भरते हैं। आज की तारीख में तीन साढ़े तीन हज़ार रिस्पॉन्सेज आ चुके हैं पिछले छः सात महीनों के अंदर, लेकिन इसमें से कुछ प्रतिशत केसेस को ही हम सॉल्व कर पाते हैं क्योंकि ये सारे केसेस को सिर्फ वॉलंटरी लेवल पे ही सॉल्व किया जाता है। इसलिए we have brought something called a fraud free awareness program. मतलब इमेजिन कीजिए कि कोई स्कैमर अगर आपको अप्रोच करता है, आपको पहले से ही पता हो कि उसकी खुद की साइकोलॉजी क्या है जिसके बेस पे वो आपको ट्रैप करने की कोशिश करेगा, किस तरह के सवाल वो पूछेगा और अगर आप सवाल पूछोगे तो किस तरह के जवाब वो देगा ताकि आपको वल्नरेबल करके ट्रैप किया जा सके। यकीन मानिए ये स्कैम्स का नंबर काफी कम हो सकता है अगर आपको उनकी मॉडस ऑपरेंडी, मतलब उनके काम करने का तरीका कि वो स्कैम किस तरह से करते हैं, पहले से ही पता हो। लेकिन ये Fraud Free Awareness Program आखिर है क्या? ये एक स्टेप बाय स्टेप गाइड है आपको stock market के फ्रॉड जो स्कैम से बचे रहने की। सबसे पहले इसमें छह मॉड्यूल्स हैं जिसके अंदर 20 चैप्टर हैं जो कि अलग-अलग तरीके के स्कैम्स और फ्रॉड्स के बारे में बात करते हैं इन डेप्थ। दूसरा, लाइव सेशंस, हर महीने एक सेशन लिया जाएगा जिसमें हम और आप डायरेक्टली बात करेंगे। बात करेंगे स्कैम्स के बारे में, स्कैमर्स के बारे में, जो मार्केट में नए तरह के फ्रॉड चल रहे हैं उसके बारे में, अगर आप किसी तरीके की मुश्किल में फंसे हैं उसके बारे में भी, और आगे क्या एक्शन लिया जा सकता है उसके बारे में भी बात की जाएगी। तीसरा, अगर अनफॉर्चुनेटली आपके साथ कोई स्कैम हो गया है, कोई फ्रॉड हो गया है, तो हमारी टीम आपके साथ काम करेगी। We will work towards stock market के पूरे कंप्लायंस इकोसिस्टम के अंदर जो भी रेगुलेटरी प्रोसीडिंग्स होते हैं, जो भी स्टेप्स लिए जाते हैं, चाहे वो ब्रोकर के साथ हो, एडवाइजरी के साथ हो, अनरजिस्टर्ड इन्फ्लुएंसर के साथ हो, और आगे चल के रेगुलेटर के साथ भी कम्युनिकेशन करना हो तो उसमें भी हमारी टीम आपको असिस्टेंस देगी। मतलब एक तरीके से सेबी ने जो भी stock market का इकोसिस्टम बनाया है उसमें जिस तरह से भी कंप्लायंस को लेके, कंप्लेंट्स को लेके उसके सॉल्यूशन की तरफ जाया जा सकता है, उसमें आपकी मदद की जाएगी। इसके अलावा एक एक्सक्लूसिव कम्युनिटी ग्रुप बनेगा जिसमें पूरे देश में जिस तरह के भी स्कैम चल रहे हैं, जिसकी तरह से भी लोगों को फंसाया जा रहा है, पैसे का नुकसान करवाया जा रहा है, उसके बारे में आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहेंगे ताकि आप stock market या अपने फाइनेंस को लेके हमेशा fraud free रहें। Stock market में स्कैम्स के अराउंड जितना भी काम हम करते हैं, किसका स्कैम हुआ, किसके साथ हुआ, किसने किया, कैसे किया, कितने का किया, उसके बारे में जितना भी बिहाइंड द सीन्स का काम होता है वो सारा का सारा इंफॉर्मेशन इन वीडियोस फॉर्मेट आपको लगातार इस अवेयरनेस प्रोग्राम का हिस्सा बनने पे मिलता रहेगा। और ये मॉड्यूल्स क्या हैं? Stock market में फ्रॉड्स क्यों होते हैं, टेलीग्राम चैनल जो बिना लाइसेंस के काम करते हैं किस तरीके से आपका नुकसान करते हैं लॉन्ग टर्म में, उसके बारे में, व्हाट्सएप ग्रुप के फ्रॉड किस तरह से किए जाते हैं, क्लोन्ड ऐप का fraud, profit sharing scams, account handling, fake influencer किस तरह से स्कैम करते हैं, अगर आपके साथ कोई स्कैम हो जाता है तो उसकी कंप्लेंट आप कैसे कर सकते हैं ताकि आपको सेबी की तरफ से रिस्पॉन्स आए, एक फिनफ्लुएंसर कैसे पता करे कि जो बात वो खुद बोल रहा है, बोल रही है, वो सही है, जेन्युइन है लीगली और टेक्निकल लेवल पे। ऑफलाइन stock market की जो वर्कशॉप्स होती हैं उसकी सच्चाई क्या है, अगर आप ऑफलाइन कोर्स लेना चाहते हैं तो किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए, क्या सारे stock market courses स्कैम होते हैं, इसके बारे में भी बात की गई है। स्टॉक ब्रोकर किस तरह से फ्रॉड करते हैं, कितनी तरह के फ्रॉड होते हैं, फ्रॉड हो जाए तो आपको कैसे डील करना है, सेबी को कैसे अप्रोच करना है और अंत में सेबी किस किस जगह पे आपकी हेल्प कर सकता है रियली और कहां पे जाके सेबी कहेगा कि हम आपकी मदद नहीं कर पाएंगे। ये सब कुछ मॉड्यूल्स में आपको इस अवेयरनेस प्रोग्राम का हिस्सा बनने पे मिलेगा। तो आइए नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक करके Fraud Free Awareness Program में एनरोल होकर stock market के इन फ्रॉड्स को, इन स्कैम्स को खत्म करते हैं, ताकि आपके साथ या आपके जान पहचान वालों के साथ इन तरह के स्कैम्स ना हो और अगर हो भी गया है तो उसके खिलाफ एक्शन लिया जा सके। Thank you so much.